नमस्कार क्राइम रिपोर्ट में आपका स्वागत है मैं हूँ सुदर्शन क्राइम रिपोर्ट में सबसे पहले बात हैदराबाद में हवस की भूख में अंधी एक पत्नी की जिसने ऐसी खौफनाक वारदात को अंजाम दिया जिसे सुनकर आपका दिमाग भी सन रह जाएगा उस हत्यारिन ने पहले तो प्रेमी के साथ प्मिलकर पती की हत्या की उसके बाद शव को जंगल में जाकर जलाया उसके बाद प्लास्टिक सरजरी की मदद से प्रेमी को पती की सूरत देकर वो घर ले आई और साथ रहने लगी लेकिन मा को अपने नकली बेटे की हरकतों पर जब शक हुआ तो सामने आई वो दिल दहला देने वाली वार्दात जिसे सुनकर हर कोई स्थब्द है आईए आपको भी दिखाते हैं तेलंगाना के नगर कुर्नूल जिले में तेलगू फिल्म ये वाडू स्टाइल में हुई की इस मर्डर मिस्टरी की दास्ता हुआ है हवस की भू की पत्नी की खौफनाक वार्दात पती की हत्याकर जंगल में शव को जलाया प्रेमी की प्लास्टिक सर्जरी करती पती की सूरत तेलंगाना के नगर कुर्नूल जिले की घटना आपने बेवफा पत्नियों के ऐसे कई किस्से कहानिया सुने हों जिनमें प्रेमी को पाने की चाहत में पत्नियों ने एक से बढ़कर एक गहरी साजिशे रच डाली लेकिन तेलंगाना में हवस की भूकी उस पत्नी ने वो कर डाला जिसे सुनकर आपका दिमाग सन रह जाएगा जी हाँ नगर कुरनुल जिले में सामने आई इस दिल दहला देने वाली वारदाज की चर्चा पूरा देश कर रहा है स्वाती नाम की ये महिला पती सुधाकर के साथ रहती थी इस दोरान राजेश नाम की एक अन्य व्यक्ती से स्वाती के नाजाय सम्मंद हो गए दोनों की प्यार में पती सुधाकर रोड़ा बन रहा था लिहाजा दोनों ने उसे रास्ते से हटाने की ऐसी खौफणाक साज़िश रची साज़िश के मुताबिक दोनों ने मिलकर पहले तो महिला की पती सुधाकर की हत्या की इसके बाद जंगल में ले जाकर शव को जला डाला इसके बाद स्वाती ने प्रेमी राजेश का चेहरा तेजाव से जला डाला इसके बाद स्वाती ने ससुराल वालों को फोन कर कहा कि बदमाशों ने राजेश पर तेजाव डाल दिया और वो से अस्पताल ले जा रही इसके बाद हत्यारिन पत्नी ने वो किया जिस पर आपको शायद यकीन ना हो स्वाती ने प्लास्टिक सर्जुरी की मदद से प्रेमीर राजेश की सूरत खुब हुआ अपने पती जैसी कर दी पत्नी स्वाती को तेलगू फिल्म येवाडू से मिला आइडिया प्रेमीर राजेश के साथ मिलकर हत्या कर शव को जलाया इसके बाद स्वाती ने तेजाब डालकर प्रीमी का चेहरा जला डाला ससुराल वालों को सुनाई पती पर बदमाशों के हमले की छूटी कहान प्लास्टिक सर्जुरी से प्रीमी राजेश को दी पती सुधाकर की सूरत सुधाकर के परिवार वाले गाउं से जब अस्पताल पहुँचे तब तक प्रेमी राजेश प्लास्टिक सर्जुरी की मदद से सुधाकर बन चुका था हैरानी की बात ये है कि इतना सब कुछ करने के बाद महिला प्रेमी के साथ आराम से ससुराल वालों के साथ रहती रही और लोगों की नजरों में पती के साथ ही रहने का नाटक कर धूल जोंकती रही लेकिन सुधाकर की मा को राजेश की हरकतों पर शक होने लगा मा ने सुधाकर बने प्रेमी राजेश से कई ऐसे सवाल पूछे जिसके जवाब वो नहीं दे पाया ऐसे में मा का शक और गहरा गया उसने परिवार वालों को ये बात बताई जिसके बाद पुलिस की मदद ली गई पुलिस ने आधार कार्ड में दर्ज सुधाकर के फिंगर पिंट से जब राजेश के फिंगर पिंट मैच कर आए तो पुलिस का शक्र और गहरा हो गया जिसके बाद दोनों से सकती से पूस्ताच करने पर हत्या का खुलासा हुआ प्लास्टिक सरजरी पर खच हुए पाच लाक रुपे प्रेमी को पती बना दुनिया की नजरों में छोंकती रही धूल राजेश की हरकतों पर मा को हुआ शक्त मा ने पूछे ऐसे सवाल कि जवाब ही नहीं दे पाया हत्यारा राजेश पुलिस ने राजेश के फिंगर प्रिंट किये आधार से मैच आधार काट से खुला हत्या कराज स्वाती और राजेश की रफतार स्वाती और राजेश ने फुलिस को बताया कि उन्होंने 26 नवंबर को ही पती सुधाकर की हत्या कर दी थी और जंगल में शव को आँख की हवाले कर दिया इसके बाद स्वाती ने राजेश के चेहरे पर तेजाब डाला और अस्पताल में भरती हो गए सभी कोनों ने यही बताया कि बदमाशों ने सुधाकर पर तेजाब से हमला कर दिया है इसके बाद 5 लाख रुपे दे कर प्रेमी राजेश को सुधाकर की सूरत तक डे डाली लेकिन दुनिया की नजरों में दूल जोकने वाला राजेश के फरेव को मा का दिल भाप गया मा ने पहचान लिया कि वो उसका बेटा नहीं है और उस मा की सजगता नहीं अपने बेटे की हत्यारी बहू और प्रेमी को उनके असली ठिकाने यानी सलाखों के पीछे पहुचा दिया ब्यूरो रिपोर्ट जन्टी